के जो जो बारे में अभी हमने डिसकस किया है क्वांटम पार्टिकल्स आर नॉट पार्टिकल्स क्वांटम पार्टिकल्स आर लाइक फिलमेंट्स बहुत बारीग सी स्प्रिंग्स हैं एक स्ट्रीं को यह वाइ wesम आपको अरेंगो कि में करें और अगर यह उंड। जह स्टि में वाइबरेट करें तो कि एक तेन तbijप вниз आपके ज़िए वाइबरेट करें है Okay, so spring का मतलब है कि हर पार्टिकल जो है वो असल में एक spring है और spring को बेतहाशा मोड्स के साथ वाइबरेट करवाया जासरे इस spring ये जतनी दफ़ा spring जो है ना जितने मोड्स के साथ वाइबरेट करेगी तो एक अलग particle जेनरेट होगा और spring की different shapes हो सकती है जैसे आपको ये colorful वाला image नज़र आ रहा है इसके अंदर spring की बहुत सारी shapes है बहुत सारे mode of vibration है हर mode of vibration एक अलग particle जेनरेट करेगी और हर particle जो जेनरेट हो रहा है हर particle की properties different होगी ये आपके पास spring theory का concept है कि अब हम particle से निकल के pyramids पे आ गए हैं हम springs पे आ गए ये बहुत चोटी-चोटी springs है basically जो कि different modes of vibration के अंदर rotate करी so spring theory आपकी parallel universe को कैसे spring theory basically multiverse को पीच करती है spring theory को proof करने के लिए जब mathematical equations fall की गए तो वो mathematical equation हमें 26 dimensions बताती थी लेकिन फिर उसको solve किया गया और एक और theory दी गई जिसको कहते हैं super spring theory और super spring theory जो है वो predict करती है कि there are 10 dimensions तो हमें जो अभी तक known dimensions है वो सिर्फ चार बाकी की छे dimensions कहां है इसका हमें नहीं पता कि कुछ scientists जो हैं वो यह predict करते हैं कि बाकी की छे dimensions जो हैं वो हमारी इंग dimensions से size में चोटी हैं बिल्कुल उसी तरह से जैसे मैंने आपको अभी एक straw के अंदर एक चूंटी की example दिये और हमारी जो डामेंशन हैं जो known हैं वो हमें क्योंकि नजर आती हैं तो हम सिर्फ उन्हीं के साथ लिए so spring theory जो है वो basically higher dimensions या lower dimensions whatever पहरल 10 dimensions के साथ deal करती है वो 10 dimensions जो हैं वो multiverse का concept उनके अंदर आता है कि बाकी की जो dimensions है they are actually different universes ये different universes का concept है multiverse का